इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि रेवन में बनाए हुए सिलेक्शंस को एनोटेशंस कैसे ऐड करते हैं। हम आज ये टॉपिक्स कवर करेंगे। सिलेक्शन टेबल में एनोटेशन कॉलम कैसे ऐड करते हैं, बनाए हुए सिलेक्शंस को एनोटेशंस कैसे ऐड करते हैं, व्यू में एनोटेशंस देखने के लिए सिलेक्शन लेबल्स का कैसे इस्तेमाल करते हैं। रेवन के व्यू मोड से कैलकुलेट किए हुए न्यूमेरिकल मेजरमेंट्स के अलावा सिलेक्शन टेबल्स में हम एनोटेशंस भी ऐड कर सकते हैं। एनोटेशंस अक्सर नोट्स जैसे होते हैं, जिन्हें हम खुद टाइप करके एंटर करते हैं या फिर ये किसी डिटेक्टर की मदद से अपने आप ऐड किए जा सकते हैं। एनोटेशंस के इस्तेमाल से हम सिलेक्शंस पर किसी भी प्रकार की जानकारी ऐड कर सकते हैं। एनोटेशंस का ज़्यादातर इस्तेमाल हम अलग-अलग प्रकार के कॉल्स, प्रजाति या जानवर की पहचान, उसकी आयु, लिंग या जानवर के व्यवहार का संकेत पहचानने के लिए करते हैं। हम चेस्टनट साइडेड वॉबलर फ़ाइल का इस्तेमाल करेंगे जो एग्जाम्पल्स फोल्डर में है। इस गाने में पाँच अलग प्रकार के बारह नोट्स हैं। इन अलग प्रकार के नोट्स को हम ए, बी, सी और यू जो नोट ऊपर जा रहा है और डी जो नोट नीचे आ रहा है, ऐसे नाम देंगे। इन एनोटेशंस को सिलेक्शन से जोड़ने के लिए मैं सिलेक्शन टेबल के हेडर रो पर राइट क्लिक करके ऐड एनोटेशन कॉलम चुनूँगी। रेवन मुझे पूछेगा कि एनोटेशन कॉलम को क्या नाम देना है। मैं इसे टाइप नाम देकर ओके क्लिक करूँगी। अब हमें सिलेक्शन टेबल में एक और कॉलम दिखाई देगा जिसका नाम टाइप है। मैं एक सिलेक्शन बनाऊँगी। जब मैं एंटर दबाकर इस सिलेक्शन को कमिट करती हूँ तो मुझे इस सिलेक्शन के टाइप एनोटेशन कॉलम की एंट्री पूछने के लिए रेवन एक डायलॉग बॉक्स दिखाएगा। इस नोट के लिए मैं ए एंटर करूँगी और इस बॉक्स को चेक करूँगी ताकि ये वैल्यू अगले सिलेक्शंस के लिए भी लागू हो। ये करने से मुझे बार-बार ए टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मैं ओके क्लिक करूँगी। अब एनोटेशन ए टाइप कॉलम के नीचे दिखाई दे रहा है। अब मैं इस शेप या टाइप के अलग नोट्स पर सिलेक्शन बॉक्स बनाऊँगी। मैं जब इस सिलेक्शन को कमिट करती हूँ तो रेवन फिर से टाइप पूछता है, पर इस बार रेवन ने खुद यहाँ डिफ़ॉल्ट से ए लिख दिया, तो मुझे अब सिर्फ एंटर दबाना है। मैं सेम टाइप के और दो नोट्स के लिए ये करूँगी।
अब मैं इस पहले नोड के लिए एक सिलेक्शन बनाऊँगी, टाइप B। इस बार मैंने डिफ़ॉल्ट वैल्यू A से B में बदल दी और फिर से इस चेकबॉक्स पर क्लिक किया ताकि रेवन अब इस डिफ़ॉल्ट वैल्यू का इस्तेमाल करे। अब मैं ऐसे ही बाकी सारे नोड्स को एनोटेट करूँगी। अब मैंने सारे नोड्स पर सिलेक्शंस बनाए हैं और सिलेक्शन टेबल में हर एंट्री के टाइप कॉलम में वैल्यूज़ है जो बताते हैं कि ये अलग अलग नोड्स कौन से हैं। अक्सर एनोटेशंस का स्पेक्ट्रोग्राम व्यू में देखना फ़ायदेमंद हो सकता है। हम सिलेक्शन लेबल्स के इस्तेमाल से ये कर सकते हैं। ये करने के लिए स्पेक्ट्रोग्राम पर राइट क्लिक करके मेन्यू से कॉन्फ़िगर सिलेक्शन लेबल्स चुनें। एक डायलॉग बॉक्स नज़र आएगा जहाँ से हम रेवन के सिलेक्शन लेबल में जो टेक्स्ट है उसे कंट्रोल कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट से रेवन हर सिलेक्शन पर सिर्फ सिलेक्शन आईडी दिखाता है, पर हम चाहे तो सिलेक्शन टेबल के किसी भी कॉलम की वैल्यू यहाँ दिखा सकते हैं। ये वैल्यूज़ हम डायलॉग बॉक्स के बाईं तरफ जो लिस्ट है उससे चुन सकते हैं। अगर हम इस लिस्ट में नीचे स्क्रॉल करते हैं तो टाइप एनोटेशन कॉलम दिखाई देगा। टाइप को सिलेक्शन लेबल में शामिल करने के लिए उस पर डबल क्लिक करें। अब हमारे टाइप लेबल्स तुरंत सिलेक्शन आईडी के साथ दिखाई देंगे। रेवन के डिफ़ॉल्ट सेटिंग में सिलेक्शन लेबल की वैल्यू एक स्पेस से अलग की जाती है। सिलेक्शन लेबल्स का ये डिफ़ॉल्ट सेपरेशन अगर बदलना हो तो हम आइटम सेपरेटर को एडिट कर सकते हैं। अगर हमें सिलेक्शन आईडी और टाइप के बीच कोलन देके एक स्पेस छोड़नी हो तो यहाँ वो एंट्रीज करके हम ये बदल सकते हैं। अगर हमें कोई एक एनोटेशन बदलना हो तो टेबल में उस एनोटेशन सेल पर डबल क्लिक करके हम नया टेक्स्ट एंटर कर सकते हैं। अब अगर मुझे इन आखिरी नोड्स का नाम बदलना है, जैसे कि U और D के बदले X और Y, तो उन सेल्स में डबल क्लिक करके U या D पर बैकस्पेस करके मैं यहाँ X या Y entries कर सकती हूँ।
मैं एनोटेशन कॉलम का नाम भी बदल सकती हूँ। अगर मुझे इस एनोटेशन कॉलम को टाइप के बदले सिलेबल नाम देना है तो मैं कॉलम हेडर पर राइट क्लिक करके रीनेम कॉलम चूज़ करूँगी और इसे नया नाम दूँगी। और इस तरह हम अपने सिलेक्शंस में एनोटेशंस और लेबल्स ऐड कर सकते हैं।